किसी की असामयिक मृत्यु अगर हो जाए, किसी की समय से पहले अल्पकाल में युवा अवस्था में अगर मृत्यु हो जाए, तो भगवान भैरव को उड़द की बनी हुई वस्तुएं ही अर्पित की जाती हैं। वैसे तो भगवान भैरव को मदिरा का प्रसाद चढ़ता है, लेकिन आम तौर पर भगवान भैरव को उड़द की दाल के बड़े अर्पित किए जाते हैं और साथ में मदिरा का भोग उनको लगाया जाता है। अगर पितरों की याद की वजह से या किसी के देहांत की वजह से आपको डर लग रहा है या मन में एक तनाव है, एक चिंता है, एक बेचैनी है या भय है, तो शनिवार के दिन पीपल के नीचे दो चार साबुत उड़द की दाल रखिए, उड़द रखिए, साबुत उड़द रखिए, उस पर पहले जरा सी हल्दी लगाइए और जरा सा सिंदूर लगाइए और उसे प्रणाम करिए। ऐसा अगर आप करते हैं, पितृपक्ष में करते हैं तो भी, नहीं तो शनिवार के दिन अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे जो आपका डर है, जो आपका भय है, वो निश्चित रूप से दूर हो जाएगा। काले तिल के बारे में बात करते हैं। काले तिल का मामला क्या है? देखिए, काला तिल जो है ये संपन्नता का प्रतीक भी है और शांति का प्रतीक भी है। काले तिल का इस्तेमाल संपन्नता के लिए भी होता है और मन को शांत रखने के लिए, मन को बेहतर रखने के लिए भी किया जाता है। अगर आप काले तिल का दान करते हैं तो इससे आपको अज्ञात बाधाओं से मुक्ति मिलती है। काला तिल डाल करके जल में अगर आप सूर्य भगवान को जल चढ़ाएं तो इससे पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। और जो चीज जब आप अपने पितरों को तर्पण देते हैं, जल देते हैं पितृपक्ष में दक्षिण की तरफ चेहरा करके, तो हाथ में जो जल लेते हैं उस जल में काला तिल मिला हुआ होना चाहिए। वही जल आप अपने पूर्वजों को, अपने पितरों को समर्पित करते हैं। अग्नि में काले तिल की अगर आप आहुति देते हैं, अगर अग्नि में आप हवन सामग्री में मिला करके अगर काला तिल डालते हैं, कम से कम एक बार या तीन बार या पांच बार ऐसा रोज करते हैं पितृपक्ष में, तो घर की जो नकारात्मकता है, जो निगेटिविटी है, वो दूर होती है और इससे अतृप्त आत्माएं जो होती हैं वो शांत होती हैं। पितृपक्ष की एक और महत्वपूर्ण चीज है, उसे कहते हैं कुश। कुश एक तरह की घास होती है और आमतौर पर नदियों के किनारे पाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि जो कुश है वो भगवान विष्णु के अंश से बना हुआ है। श्री हरि विष्णु के अंश से कुश का निर्माण हुआ है।
यह भी माना जाता है कि कुश के अंदर अमृत तत्व का वास है। ऐसा समझते हैं कि जब समुद्र मंथन हुआ तो अमृत का जो कलश था वो कुश के ऊपर रखा गया था, इसलिए कुश के अंदर अमरता के गुण आ गए। कुश के जल से, यानी पानी में कुश डाल करके उस जल से भगवान शिव का अभिषेक भी किया जाता है और ऐसा माना जाता है कि ऐसा करने से तमाम बाधाएं दूर होती हैं और पितरों को मुक्ति प्राप्त होती है। जब आप अपने पितरों को जल अर्पित करते हैं या जब आप अपने पितरों का श्राद्ध करते हैं तो कुश हाथ में लेकर ही अपने पितरों को जल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से ही श्राद्ध की जो प्रक्रिया है, श्राद्ध का जो प्रोसीजर है, वो पूरा होता है। पितृपक्ष में अगर आप चाहें तो जल में कुश डालकर स्नान करें। ऐसा करने से आपके मन की पीड़ा दूर होगी। और कुश का शरबत भी लोग पीते हैं, रात भर पानी में कुश को भिगा देते हैं और सुबह उस जल को अलग कर लेते हैं, उस जल में चीनी, नींबू आदि मिला करके उसका शरबत बनाते हैं। ऐसा माना जाता है कि कुश के जल का शरबत बना करके पीने से मेमोरी बड़ी स्ट्रांग हो जाती है, बुद्धि बड़ी ताकतवर होती है और जो आलस्य होता है मन में या शरीर में, वो आलस्य निश्चित रूप से दूर हो जाता है। तो कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, बड़ी महत्वपूर्ण चीज है जिसका ध्यान रखना चाहिए। देखिए, इसके अलावा दो चीजें और भी महत्वपूर्ण हैं। एक है कुतप वेला, कुतप समय। कुतप समय क्या होता है? दोपहर में साढ़े ग्यारह बजे से लेके तकरीबन साढ़े बारह एक बजे का जो समय है, जो एग्जैक्ट मध्य दोपहर का समय है, उसे कुतप वेला या कुतप काल कहते हैं। जो अपने पितरों को आप जल अर्पित करते हैं, जो उनका तर्पण करते हैं, उनके नाम से रोज जल देते हैं, वो कुतप वेला में ही या कुतप काल में ही देना चाहिए। ऐसा करने से निश्चित निश्चित रूप से आपके पूर्वजों को मुक्ति मिलती है। तो याद रखिए कि जल जब भी आप देंगे, कम से कम पितृपक्ष में वो सुबह शाम जल नहीं दिया जाएगा, वो जल दोपहर के समय में दिया जाएगा कुतप वेला में, और जल में थोड़ा सा तिल मिला लिया जाएगा, काला तिल, और हाथ में कुश लेकर के अपने पूर्वजों को जल देंगे। एक तो इस वेला का बड़ा महत्व है, और दूसरा पितृपक्ष में जिस चीज का महत्व है वो है दान का। देखिए, वैसे तो जिस दिन आपके पूर्वज के देहांत की तिथि होती है उस दिन आप श्रद्धा से उनके लिए दान करते हैं, वस्त्र देते हैं, अनाज का दान करते हैं, निर्धन को भोजन कराते हैं, ये तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन पितृपक्ष में अगर रोज जितने दिन पितृपक्ष है उतने दिन किसी निर्धन व्यक्ति को भोजन कराया जाए या अन्न का दान किया जाए तो बड़ा फायदा होता है।
और पितृपक्ष में जब आप श्राद्ध करते हैं, अन्न का दान करते हैं, तो कुत्ते को और गाय को अगर आप भोजन कराते हैं या कुत्ते और गाय को अगर आप खाने की चीजें खिलाते हैं तो निश्चित रूप से आपके पूर्वज, आपके पितृ शांत होते हैं, तृप्त होते हैं। इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए। और पितृपक्ष का जो अंतिम दिन है, पितृ विसर्जन अमावस्या, जो इस बार 28 सितंबर को पड़ेगी, उस दिन जरूर जरूर से, चाहे आपका श्राद्ध पूरा क्यों ना हो गया हो, जरूर जरूर से किसी निर्धन व्यक्ति को भोजन कराइएगा और उसको अगर संभव हो तो वस्त्र का दान कीजिएगा, संभव ना हो तो मत कीजिएगा, लेकिन भोजन जरूर कराइएगा। ऐसा करने से आपको भी आशीर्वाद मिलेगा और आपके पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी।